Hey my YouTube family, what's up, कैसे हो आप सब? I hope you all are doing well. So मैं ये Eid Makeup Look आप लोग के सामने ला रही हूँ एंड सबसे पहले आप सभी को मेरे और मेरे फैमिली की तरफ से हैप्पी ईद। तो गाइज़ ये ईद के लिए मैंने ये मेकअप लुक क्रिएट किया है एंड बहुत ही सिंपल सोअर सा है एंड आपको आ, मतलब कुछ भी मैंने हैवी मेकअप इसमें नहीं किया है। सो, बने रहिए मेरे वीडियो में। I hope you all enjoy.
Hey guys, कैसे हो आप सब? मुझे comment section में ज़रूर बताना। तो अपकमिंग में क्या है कि ईद आने वाला है, तो मैंने सोचा क्यों ना एक मेकअप लुक आप लोग के साथ शेयर किया जाए। तो मैंने आज ये बहुत ही सिंपल सा मेकअप लुक क्रिएट किया है, कुछ खास नहीं है। आप देख रहे होगे आपको मेरे फेस पे कुछ भी हैवी सा मेकअप फील नहीं हो रहा होगा। बस ये ईयरिंग के अलावा ये ईयरिंग काफ़ी हैवी सा है। आ, सब कुछ बिल्कुल परफेक्ट है सिवाय इस आईब्रो के, सानों और बानों के, क्योंकि अभी लॉकडाउन चल रहा है तो मैं बाहर एक्चुअली नहीं जा पा रही हूँ, तो मैं आईब्रो कैसे बनवा सकती हूँ, तो इसलिए। एंड मुझे घर पे बनाने के लिए आईब्रो नहीं आता है कि खुद से कैसे बनाया जाता है, तो इसलिए मैं इस सानों और बानों को नहीं रिमूव कर पाई हूँ। तो इसके अलावा सब कुछ बिल्कुल परफेक्ट है एंड बहुत ही सिंपल में है, क्योंकि आप अभी कहीं बाहर जा नहीं सकते हो। तो मैंने सोचा क्यों ना मतलब बहुत ही सिंपल सा कैजुअल सा एक मेकअप लुक क्रिएट करूँ, तो मैंने ये मेकअप लुक क्रिएट करा है। I hope आप लोग को अच्छा लगे। तो चलिए देखते हैं कि मैंने इस मेकअप लुक को कैसे क्रिएट किया है। सबसे पहले गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी करना।
तो मेकअप करने से सबसे पहला इम्पोर्टेंट स्टेप होता है कि आपको अपने फेस को क्लीन करना है, क्योंकि आप अगर आपका फेस गंदा है तो आप उस पर मेकअप अप्लाई नहीं कर सकते हो, वो आपके फेस को बहुत ज़्यादा हार्म करेगा। सो, मैं ये क्लींजर के हेल्प से जो है अपने फेस को अच्छे तरीके से मतलब क्लीन कर ले रही हूँ एंड मैं फेस वॉश कर लूँगी। एंड मैं फेस वॉश कर चुकी हूँ एंड टॉवल से मैंने फेस को अच्छे से सुखा लिया पानी। एंड मेरा स्किन थोड़ा हाइड्रेटेड नहीं फील हो रहा है, थोड़ा डल सा हो रहा है, तो मैं अभी डाबर गुलाबरी का टोनर यूज़ कर रही हूँ एंड इसे स्किन पे मैं सूखने के लिए दूँगी। दो मिनट में एटलीस्ट ये सूख जाएगा। And now my skin look healthy seriously में। सो, सेकेंड मैं यूज़ कर रही हूँ गाइज ये लोरियल पेरिस का क्रिस्टल माइक्रो एसेंस। इससे यूज़ करने से ना बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट क्योंकि आपके फेस पे आपको मेकअप हार्म नहीं करेगा एंड ये बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है। इसका कुछ कुछ का क्या होता है कि स्टिकीनेस होती है एंड ये बिल्कुल भी स्टिकीनेस नहीं है, वाटर के फॉर्म में है। सो गाइज़ मैंने यहाँ फाउंडेशन अप्लाई कर लिया है। फाउंडेशन के लिए मैंने यूज़ किया लक्मे का नाइन टू फाइव। सॉरी मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई थी I think, तो मैंने लक्मे का नाइन टू फाइव ही यूज़ किया है। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी ये आपको कंसीलर, ये मेबलिन का फिटमी कंसीलर है। इससे मैं आपको जो मेरा अंडर आई आपको डार्क सर्कल्स है, फिर आईशैडो का बेस के लिए आपको चाहिए तो इससे आईशैडो का बेस भी हो जाएगा। एंड जहाँ मेरा स्किन पे थोड़ा पैचेस टाइप से फील होता है, लाइक थोड़ा डार्क डार्क है, वहाँ इससे मैं इसको हाईलाइट कर लूँगी, क्योंकि मेकअप में अगर फिर आपको डार्क सर्कल्स टाइप रहता है तो वो आपको अच्छा नहीं लगता है। तो ये छोटू सा ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ कर रही हूँ मैं, इससे अच्छे से मिलाने के लिए। गाइस आपको एक बात का ध्यान अच्छे तरीके से रखना होगा, अगर आप मेकअप कर रहे हो कुछ भी तो आपको ब्लेंडिंग सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होती है, चाहे वो फाउंडेशन का हो या फिर कंसीलर का हो या फिर कॉन्टोर का हो या फिर आई शैडो को का हो। आपको ब्लेंडिंग अगर अच्छे से नहीं होगी तो आपका मेकअप जो है वो अच्छे से एक अच्छे सा आउटकम उसका नहीं आएगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ब्लेंडिंग पे ध्यान देना होगा। एंड अगर आप बिगनर हो, जैसे कि मैं भी बिगनर हूँ, तो आप ब्यूटी ब्लेंडर का हेल्प ले सकते हो। ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लेंड हो जाता है मेकअप हमारा, जैसा कि आप देख रहे हो बहुत ही अच्छी तरीके से मेरा कंसीलर जो है वो ब्लेंड हो चुका है। And now look at face कितना अच्छा लग रहा है, बिफोर एंड आफ्टर आप देख सकते हो। तो इसको सेट करने के लिए गाइस मैं लूज़ पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। ये लैक्मे का लूज़ पाउडर है, मैंने इसे नायका से लिया था एंड मेरे पास ये दो से तीन है क्योंकि बहुत ही परफेक्ट है, कम रेंज में, अफोर्डेबल रेंज में। तो इसे पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी मैं, ताकि मेरा जो कंसीलर है एंड जो मेरा फाउंडेशन है वो सेट हो जाए मेरे फेस पे अच्छे तरीके से, ताकि मेरा मेकअप जो है वो और भी अच्छा रहे। तो इसे मैं लूज़ पाउडर को पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। तो गाइज़ अगर आप लूज़ पाउडर से अपने फेस को सेट नहीं करोगे या कोई भी पाउडर से अपने फेस को सेट नहीं करोगे तो आपका जो फाउंडेशन है या फिर जो कंसीलर है वो अच्छे तरीके से आपके फेस पे जो है वो सेट नहीं होगा एंड मेकअप अच्छे तरीके से आगे का मेकअप आपको ब्लेंड नहीं कर पाओगे। तो ये मैं मेकअप ब्रश का यूज़ कर रही हूँ, ये फ्लफी मेकअप ब्रश है जिससे मैं एक्सेस जो भी मेरा पाउडर है वो अपने फेस पे से, अपने नेक पे से रिमूव कर दूँगी, ताकि मुझे आगे जाके कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये ब्रश जो है ये फ़्लिपकार्ट का ब्रश है एंड अगर आपको ये ब्रश चाहिए तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। सो गाइज़ तो मैं अगेन ये टोनर का यूज़ कर रही हूँ एज अ मेकअप फिक्सर। जितना भी मैंने अभी बेस मेकअप अपना किया है उसको फिक्स कर लूँगी, ताकि अभी की गर्मी का टाइम है तो वो स्वेट ना हो, और क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा स्वेटिंग होती है। आप भी ये स्टेप ज़रूर करना, मेकअप बेस मेकअप को सेट करना बहुत ज़रूरी होता है हमारा। सो गाइज़ मैं अपनी शानों और बानों का कुछ भी नहीं कर सकती, इसलिए मैं इसमें आईब्रो किट अप्लाई नहीं करूँगी। तो सीधे मैं जाती हूँ आपको अब ये आई शेडो पे। तो आई शेडो के लिए मैंने स्विस ब्यूटी का यूज़ किया है। तो सबसे पहले ये मैं ये ब्रॉन्ज शेड का ले रही हूँ, इसे मैं अपने इनर कॉर्नर पे अप्लाई करूँगी। जैसे आप एक लाइनर लगाते हो तो एक क्रीज़ बनाते हो ना, क्रीज़ जो निकालते हो अंडर आई के पास, तो उसी तरीके से मैं सबसे पहले इस ब्राउन आई को करूँगी। ब्राउन आई शेडो पिक कर रही हूँ मैं। तो इसे मैं पूरे नहीं लगाऊंगी, सिर्फ थोड़ा सा लिटिल बिट ऑफ कॉर्नर लगाऊंगी। आइज़ पे मुझे ये कलर नहीं चाहिए तो मैं सिर्फ और सिर्फ कॉर्नर लगा एक उसी तरीके से मैं दूसरे आइज़ पे भी लगा लूँगी। आप देख रहे हो कि मैं पूरा आइज़ पे अप्लाई नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे दूसरा शेड अप्लाई करना है। एंड ये एक क्रीज़ बना लूँगी मैं, ताकि ये मुझे दूसरा कलर भी दिखे। एंड जब मैं यहाँ पे एक सिमरी कलर ऐड करने वाली हूँ तो एंड अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना है। जैसा मैंने आपको बोला था कि ब्लेंडिंग सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है मेकअप में। मैं भी एक बिगनर हूँ तो मैंने भी देख देख के ही सीखा है। तो ये मेरा तो हो गया है शेडो वाला पार्ट। तो मैं ये एक डार्क पिंक शेड ले रही हूँ, ये सिमर शेड है।
अगेन वही आई शेडो पैलेट है, दूसरा आई शेडो पैलेट मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, तो इसे मैं मिडिल पोर्शन पे लगाऊंगी एंड अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लूँगी। मुझे पिंक कलर थोड़ा चाहिए था क्योंकि मुझे कुछ मतलब सिंपल सा चाहिए था एंड ये कुछ ज़्यादा ग्लिटरी नहीं था क्योंकि ये आई शेडो पैलेट बहुत सही है, बहुत ही रिजनेबल रेट में है। तो इसका भी वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ। तो इसी तरीके से मैं दूसरी आइज़ पे भी कर लूँगी एंड अच्छे तरीके से ब्लेंड करूँगी। एज you know कि blending is most important in makeup for beginners and for professional also, क्योंकि अगर आप जितने अच्छे तरीके से ब्लेंड करोगे ना, आपका मेकअप उतना ही ज़्यादा इन्हेंस होगा। सो आइज़ लुक को भी मैं कुछ ज़्यादा हैवी नहीं कर रही हूँ, मैं बहुत ही सिंपल रखी हूँ एंड बस हो गया। तो अब मैं अप्लाई करूँगी लाइनर। ये लक्मे का एब्सोल्यूट लाइनर है, ये बहुत ही सही होता है गाइस। सीरियसली मैं ऑलवेज, जब से मैं थोड़ा सा भी मेकअप करना स्टार्ट की हूँ, मैं इसी लाइनर का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही जल्दी आपको सूख जाता है एंड फैलता भी नहीं है एंड इसका इफ़ेक्ट इतना ज़्यादा ये पिगमेंटेड है, मैं आपको नहीं बता सकती हूँ। क्योंकि बिगनर्स अगर ले तो बहुत सही है, अगर उनको लगाना सीख रहे हो आप, जैसे मैं भी सीख रही हूँ, मुझे लाइनर लगानी आती है हमेशा से, तो मैं लाइनर लगाने में बिगनर नहीं हूँ। लाइनर में मुझे कभी कभी लगता है कि मैं प्रो हूँ, मैं अपनी तारीफ़ नहीं कर रही हूँ, बस लाइनर के लिए मैं बोल रही हूँ। लाइनर मुझे अच्छी तरीके से हो जाता है क्योंकि I love liner. मैं कुछ भी नहीं करूँ लेकिन मुझे लाइनर लगाना बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। Then again इसी पैलेट का जो ये ब्राउन शेड है, हल्का ब्राउन शेड, तो उसे मैं यूज़ करूँगी एज अ कंटूर करने के लिए अपने चीक बोन को, क्योंकि कंटूर मुझे पाउडर का जो कंटूर होता है, लाइक क्रीम कंटूर से ज़्यादा मुझे पाउडर का कंटूरिंग पसंद है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे तरीके से ब्लेंड हो जाता है। जैसा आप देख रहे हो, एक मैं पाउट बना रही हूँ अपने फेस पे एंड पाउट बना के लगा रही हूँ क्योंकि इससे अच्छी तरीके से एक क्रीज टाइप से बैठ जाता है एंड अच्छे तरीके से आपको इसे ब्लेंड करना है ताकि आपके फेस को थोड़ा क्वर्की लुक ना दे, मेसी ना लगे एंड थोड़ा सा कट क्रीज आपको लग रहा होगा मेरे चिक बोन के पास। Then again ये मैं यूज़ कर रही हूँ माई ग्लैम का लिपस्टिक एज अ ब्लश के तौर पे। ये रेड लिपस्टिक है, मैंने माई ग्लैम से लिया था and I love this lipstick यार, इसका सेट बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। मैं ऑलवेज इसे यूज़ करती हूँ एंड बहुत टाइम से। एंड ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से मैं इस लिपस्टिक को जो है अच्छे तरीके से अपने चिक बोन पे ब्लेंड कर लूँगी। एंड लुक एट गाइस, ये नेचुरल इफेक्ट दे रहा है, आपको लग नहीं रहा होगा मैंने ब्लश अप्लाई किया, बस थोड़ा सा पिंकिश ग्लो आ रहा है और कुछ भी नहीं। तो अब बारी आती है मस्कारा की। जैसा आपको पता है मुझे आ, मस्कारा बहुत पसंद है, मस्कारा लाइनर ये सब मुझे बहुत पसंद है। मैं काजल नहीं लगाती हूँ क्योंकि मेरी आंखें मुझे और बड़ी बड़ी लगती है, इसलिए मैं काजल लगा नहीं लगाती हूँ। मुझे पर्सनली अपनी आंखों पे काजल नहीं पसंद है। सो गाइज़, ये लक्मे का हाइपर कर्लिंग मस्कारा है, बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूमेट्रिक इफेक्ट देता है। मैं भी कोई भी फॉल्स लेसेस नहीं यूज़ कर रही हूँ, फिर भी आप देखिएगा कि मेरे आई लेसेस कितने बड़े लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा बड़े, क्योंकि ये मस्कारा बहुत ही ज़्यादा सही है। एंड आपको ये 300 टू 400 के बीच में आपको आ जाएगा।
एंड उसके बाद देखो मस्करा लगाने के बाद कितना अच्छा लुक दे रहा है। एंड ये मैं लाइट पिंक शेड का अगेन आई शेडो यूज़ कर रही हूँ, लाइक काजल यूज़ करूँगी मैं अपने अंडर आई को, इससे अच्छे तरीके से लगा के ब्लेंड करूँगी ताकि मेरा आई जो थोड़ा मतलब अच्छा लगे, थोड़ा वॉल्यूमेट्रिक इफ़ेक्ट दे मेरे आई पे। मुझे ऐसे बहुत पसंद है तो मैं पिंक ही यूज़ करती हूँ। सो गाइज़ आप देख सकते हो काजल की जगह मैंने ऐसे अप्लाई किया एंड मेरी आंखें कितनी अच्छी लग रही हैं सिवाय इस आईब्रो के। So totally ignore this eyebrow. सबसे पहले गाइज़ लिपस्टिक लगाने से पहले मैं अपने लिप को मॉइस्चराइज़ करती हूँ, जो बहुत ही ज़रूरी है कि अभी के टाइम में लिप बहुत ही ज़्यादा फट रहा है तो सीधे लिपस्टिक अप्लाई आप करोगे तो वो आपको अच्छा इफेक्ट नहीं देगा, इसलिए सबसे पहले अपने आप लिप को मॉइस्चराइज़ कर लिया करो। बारी आती है गाइज़ आपको हाइलाइटर की। हाइलाइटर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर। इसमें तीन शेड है हाइलाइटर के। सो मैं हल्का थोड़ा ब्राउन शेड का हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ जो मैं चिकबोन पे अप्लाई करूँगी। तो इसी ब्रश को मैंने आज फ़ैन ब्रश बना दिया हाइलाइटर लगाने के लिए। तो हाइलाइटर क्या होता है कि आप थोड़ा सा ही अपने फेस पे लगाओगे ना तो आपका फेस का लुक ही गाइस हाइलाइटर लगाने के बाद चेंज हो जाता है, थोड़ा ग्लिटरी इफेक्ट आ जाता है। तो आपको ना फ़ोटो फोकस फो मतलब फेस हो जाता है आपका हाइलाइटर यूज़ करने के बाद। आप कभी कुछ नहीं मेकअप यूज़ कर रहे हो, बस थोड़ा सा टिंट और हाइलाइटर यूज़ कर लो तो आपका फेस ना एक अलग सा ग्लो देगा। तो थोड़ा सा हाइलाइटर मैं अपनी नोज़ पे एंड अपने चिक पे अप्लाई कर रही हूँ एंड थोड़ा सा नेक पे भी, ताकि एक अच्छा इफेक्ट आए। फेस पे तो आपको हाइलाइटर दिख रहा होगा बट नेक पे नहीं दिख रहा होगा, लेकिन सीरियसली में बहुत ही अच्छा इफेक्ट आता है नेक पे भी लगाने के बाद। एंड हेयर गाइस मेरा मेकअप जो है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। तो अब बारी आती है लिपस्टिक की। तो लिपस्टिक में मैं मेट पिंक कलर का लिपस्टिक जो है वो यूज़ कर रही हूँ। एंड आप देख सकते हो कि मैंने थोड़ा सा पहले अपने लिप को मॉइस्चराइज़ कर लिया था, इससे लिपस्टिक मेरी बहुत ही आसानी से लग जाएगी मेरी लिप पे। ये मेट लिपस्टिक है। एंड मैंने आई शेडो को देखते हुए, अपना मेकअप को देखते हुए मैंने अपना लिपस्टिक भी चूज़ किया है पिंक कलर का, ताकि अगर मैं ज़्यादा रेड टाइप से लिपस्टिक लगाती तो वो बहुत ज़्यादा हैवी लुक होता। देन अगेन मैं थोड़ा सा गोल्डन हाइलाइटर जो है वो अपने आईब्रो बोन पे अप्लाई कर रही हूँ ताकि थोड़ा एक ग्लिटरी इफेक्ट आए आई शेडो का, मेरे आईज़ का। So here guys this is my final look. I hope आपको मेरा ये मेकअप लुक ईद का पसंद आया होगा, which is quite very simple and very classy. So I hope ज़रूर आप लोग इसको यूज़ कीजिएगा इस मेकअप लुक को।
सो गाइज ये था मेरा आज का छोटा सा video Eid makeup look. I hope आप सबको अच्छा लगे। अच्छा लगे तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। एंड हाँ, अगर आपको कुछ और भी देखना है तो वो भी मुझे ज़रूर बताना। मेरी पूरी पूरी कोशिश रहेगी कि वो कंटेंट मैं आप लोग के सामने लाऊं। एंड आप लोग कमेंट ज़रूर करो। अगर कमेंट नहीं करोगे मुझे पता नहीं चलेगा कि मैं कैसी वीडियोज़ बना रही हूँ, क्या कर रही हूँ, मुझसे क्या गलतियाँ हो रही हैं। एंड मैं कोई प्रॉपर मेकअप आर्टिस्ट नहीं हूँ, मैं बस छोटी छोटी एफर्ट करके आगे बढ़ना चाह रही हूँ। तो बस यही था आज का मेरा ये वीडियो। एंड uh, मुझे स्वेटिंग इतनी ज़्यादा होती है क्योंकि मुझे गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है। एंड मेरठ की गर्मी तो बहुत ही ज़्यादा फेमस है, मेरठ एंड दिल्ली की गर्मी।
तो इसलिए मैंने ये दुपट्टा भी कैरी किया है, जो ये थोड़ा बनारसी टाइप में, ये भी थोड़ा हैवी है एंड ये सूट वेयर किया है वाइट कलर का, ये भी थ्री क्वार्टर बाजू का। सो गाइज ये मेकअप लुक आप ना मतलब कोई भी लाइक फंक्शन में जा रहे हो तो आराम से कैरी कर सकते हो, या कोई भी फंक्शन है या कोई फेस्टिवल कहीं जा रहे हो आराम से इस मेकअप लुक को कैरी कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही आ, मतलब कि सिंपल वे में है, कुछ भी ज़्यादा हैवी नहीं है। तो आप ज़रूर ट्राई करना। एंड इस मेकअप लुक को क्रिएट करने में कुछ भी आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होंगी, क्योंकि मैंने बहुत ही बेसिक बेसिक से स्टेप्स कैरी किए हैं इसमें, क्योंकि I am also a beginner not a professional. So और होती है कि छोटी छोटी चीज़ों से ही बड़ी होती है, बड़ी चीज़ों की शुरुआत होती है, इसलिए पहले शुरुआत में तो छोटा ही होता है, तो इसलिए कोई घबराने वाली बात नहीं है। सो, ऐसे ही बने रहिए, मेरा वीडियो देखते रहिए, अपना ढेर सारा प्यार मुझे दीजिए, घर भी रहिए, सेफ रहिए एंड हैप्पी ईद आप सभी को, eid mubarak. तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।